खालिस्तानियों के हमदर्द और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की कुर्सी खतरे में आ गई है। बात बात पर भारत से तकरार रखने वाले जस्टिन ट्रूडो को उस वक्त बड़ा झटका लगा जब जगमीत सिंह की न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी ने सप्लाई-एंड-कॉन्फिडेंस डील से खुद को अलग कर लिया। जगमीत सिंह की एनडीपी जस्टिन ट्रूडो की अल्पमत वाली लिबरल सरकार को सत्ता में बनाए रखने में मदद कर रही थी। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि ट्रूडो के सामने तुरंत पद छोड़ने और नए सिरे से चुनाव कराने का खतरा है, लेकिन सरकार गिरने का जोखिम लगातार बना हुआ है। सप्लाई और कॉन्फिडेंस डील गठबंधन सरकारों से अलग होती है, जहां पर कई पार्टियां संयुक्त रूप से कैबिनेट में काम करती हैं और साथ मिलकर सरकार चलाती हैं। जस्टिन ट्रूडो को अब हाउस ऑफ कॉमन चैम्बर में अन्य विपक्षी सांसदों का समर्थन हासिल करना होगा, तभी वो बजट पास करा पाएंगे और विश्वास मत जीत सकेंगे। जगमीत सिंह ने एक वीडियो में कहा कि वो 2022 में दोनों नेताओं के बीच हुए एक समझौते को रद्दी की टोकरी में डाल रहे हैं। उन्होंने ट्रूडो पर विपक्षी कंजर्वेटिव का मुकाबला करने में सक्षम नहीं होने का आरोप लगाया है। सर्वेक्षणों से यह संकेत मिलता है कि कंजर्वेटिव अक्टूबर 2025 के अंत तक होने वाले चुनाव में आसानी से जीत हासिल करने के लिए तैयार है। सीएनएन न्यूज़ 18 से बात करते हुए सूत्रों ने कहा कि एनडीपी की डील से हटने की योजना महीनों से चल रही थी। जगमीत सिंह ने कहा कि लिबरल बहुत कमजोर हैं, बहुत स्वार्थी हैं और लोगों के लिए लड़ने के लिए कॉरपोरेट हितों के प्रति समर्पित हैं। वो बदलाव नहीं ला सकते, वो उम्मीदों पर खड़े नहीं उतर सकते। उन्होंने आगे कहा कि उन्होंने लोगों को निराश किया है, वो कॉरपोरेट लालच पर अंकुश लगाने में पूरे तरीके से विफल रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनका संगठन ही एकमात्र ऐसी पार्टी है जो अगले चुनाव में पियरे पोलिवर की कंजर्वेटिव पार्टी की जीत की कोशिश को नाकाम कर सकती है। समाचार एजेंसी एएफपी की एक रिपोर्ट के मुताबिक जस्टिन ट्रूडो ने न्यूफाउंडलैंड प्रांत के दौरे के दौरान संवाददाता सम्मेलन में कहा कि मैं कनाडाई लोगों पर ध्यान केंद्रित कर रहा हूं, मैं अन्य दलों को राजनीति पर ध्यान केंद्रित करने दूंगा। उन्होंने नेशनल डेंटल प्रोग्राम सहित लिबरल एनडीपी गठबंधन की उपलब्धियों को भी सूचीबद्ध किया, उसके बारे में भी बताया। 2022 के समझौते के तहत एनडीपी ज्यादा सामाजिक कामों के बदले में 2025 के मध्य तक जस्टिन ट्रूडो को सत्ता में बनाए रखने के लिए सहमत हुई थी। ट्रूडो ने पहली बार नवंबर 2015 में पदभार संभाला था और सर्वे से यह पता चलता है कि ट्रूडो के पक्ष में अब जरा भी माहौल नहीं है। हालांकि जगमीत सिंह की पार्टी भी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही है क्योंकि वो चुनावों में तीसरे स्थान पर है। एनडीपी के हटने से पहले ट्रूडो की पार्टी ने कहा कि यह शर्म की बात है अगर उनकी अपनी कमजोरी और हताशा उन्हें एक प्रगतिशील समझौते से दूर जाने के लिए मजबूर कर रही है जो कनाडाई लोगों के लिए काम कर रहा है। तो कुछ इस तरीके से जस्टिन ट्रूडो पर फिलहाल मुसीबतों का पहाड़ टूटा हुआ एक बड़ा झटका उन्हें जरूर लगा है। ये पूरी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन के जरिए लिखकर हमें बताएं। ऐसी ही बाकी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए News18 India के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।